मकई की रोटी सरसों के साग के साथ खाना बहुत अच्छा लगता है और इसके स्वाद को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है ये White Makkhan जो हम घर पे ही आसानी से बना सकते हैं। जो आप दूध लेते हो ना, गाय का या भैंस का, जिसका भी आप दूध लेते हो, उसे गर्म करने के बाद ऊपर जो गाढ़ी सी क्रीम जम जाती है ना, उसे आपको निकाल कर किसी भी बोल में रखना है।
हैं। के
ये एक दिन की मलाई नहीं है, ये एक हफ्ते की मलाई है। तो उसी क्रीम को आपको बस जमा करते जाना है किसी भी एक बोल में और फ्रिज में रखते चले जाना है। अच्छी खासी जब इसकी क्वांटिटी हो जाए उसके बाद आपको इसे लेना है, ठंडी ठंडी ही फ्रिज से निकालनी है और इसे डाल देना है मिक्सी जार में ताकि हम इसके साथ जो है मक्खन निकाल सकें।
अब इसे
आपको चलाना है मिक्सी में लगा करके आप इसको क्रीम बना दीजिएगा। ये पहले क्रीम बनेगी, उसके बाद इसमें से मक्खन निकलेगा। तो आप बीच बीच में चेक करते रहें कि ये गाढ़ी क्रीम जैसी बनी है या नहीं बनी है। कुछ तीन से चार बार आपको चेक करना होगा। फिर आप देखोगे ना ये हल्की सी गाढ़ापन इसमें जो है ना बहुत ज़्यादा हो चुका है। उसके बाद आपका जो है नेक्स्ट स्टेप होगा, ये आप देख सकते हैं। हल्का आपको लग रहा है ना थोड़ी सी गाढ़ी जैसी होगी, हल्की अलग अलग बिखर बिखर सी गई है। इस स्टेप में आपको क्या करना है, इसमें डालना है फ्रिज का ठंडा ठंडा पानी। थोड़ा सा पानी आप इसमें फ्रिज का मिला लीजिएगा।
बस।
अब आपको फिर से मिक्सी को चलाना है। अब फिर आप इसे दो से तीन बार चलाइएगा। बीच बीच में चेक करना बिल्कुल ना भूलें, लगातार आपको नहीं चलाना है। कुछ बीस सेकेंड तीस सेकेंड, मतलब एक बार मिक्सी को चलाया, कुछ सेकेंड छोड़ा, फिर से आपने इसको चेक करना है और फिर से इसको चलाना है। इस तरह से आपको चेक करते चले जाना है, ठीक है। जैसे ही आप देखोगे कि पानी बिल्कुल अलग हो चुका है और मक्खन बिल्कुल अलग सा आपको नज़र आने लग गया है, तो समझ लो कि आपका जो मक्खन है वो निकल चुका है। अब आपको और मिक्सी को नहीं चलाना है।
और
अब मक्खन को आप किसी अलग कटोरी में निकाल करके रखेंगे। तो इसके लिए आपको पानी को अलग करना बहुत ज़रूरी है। तो पानी पहले हम अलग निकाल लेते हैं। मेक श्योर कि आपके हाथ बिल्कुल साफ़ हों, क्योंकि हाथों का इस्तेमाल तो आपको इसमें करना ही पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं पानी मैंने बिल्कुल अलग से निकाल दिया है और वो जो निकाला हुआ पानी है ना, उसे आप बिल्कुल भी ना फेंकें। इसका आप दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो आटा गूंदने में या फिर अगर आप कढ़ी वगैरह बनाएं तो उसमें इसको दही के साथ मिला करके बना लीजिए, कढ़ी का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और मक्खन को थोड़ा-थोड़ा करके आप हल्का-हल्का प्रेस करके पानी को अलग कर लें और मक्खन को बिल्कुल अलग निकाल लें। बहुत ज़्यादा प्रेस ना करें क्योंकि मक्खन है वो दब जाएगा और पानी नहीं निकल पाएगा। तो बिल्कुल हल्के हाथों से इस तरह से प्रेस करते करते आप मक्खन अलग कर लें, पानी बिल्कुल अलग निकल जाएगा। घर पे ही मलाई इकट्ठा करके जो आप ये मक्खन बनाओगे ना, इसका स्वाद इतना बढ़िया आपको लगेगा। एक तो ये बिल्कुल ताज़ा ताज़ा आपने बनाया है, ऊपर से इसे बनाने के लिए आपने आग का भी इस्तेमाल नहीं किया है, तो इसका स्वाद जो है ना वो दुगना हो जाता है। इसके सामने आपको बाहर से ख़रीदा हुआ बटर और जो घी होता है वो भी आपको फीका लगने लग जाएगा। एक बार आप इसे घर पे बना करके ज़रूर देखिएगा। और बहुत ज़्यादा मलाई जो है उसको पुरानी करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत लंबा मत रखिए फ्रिज पर। एक हफ्ते की मलाई से ही ये इतना सा देख सकते हैं आप कितनी मलाई थी और कितना आप मक्खन निकला है, देख सकते हैं क्वांटिटी बहुत ही अच्छी तरह से ये निकल जाता है। तो ताज़ा ताज़ा बनाइए और ये White Makkhan खाइए।